नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल पे। देखिए, हम बात करने वाले हैं AIIMS Norcet रिजल्ट को लेके। जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी आपका जो एग्ज़ाम है वो 20 नवंबर को हुआ था और कुछ ज़्यादा टाइम इसको नहीं हुआ है, तो रिजल्ट में थोड़ा आपको वेट है वो करना होगा। कट ऑफ इसकी क्या जाएगी और आपका रिजल्ट कब तक आ जाएगा, मेन चीज़ ये है कि आपका रिजल्ट कब तक आ जाएगा, इसको लेके हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले एक बस रिक्वेस्ट है छोटी सी आपसे कि भी चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें। कोई भी न्यूज़ आपको सर्च करने की ज़रूरत तो कोई मतलब पड़ेगी भी नहीं अगर आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेते हैं। देखिए, आपके जो रिजल्ट है उसको लेके ये बताया जा रहा है कि भी आपका रिजल्ट है उसमें थोड़ा डिले होगा। लगभग आपका रिजल्ट है वो 10 या 11 दिसंबर को आएगा। जिस हिसाब से आर्टिकल वगैरह में बताया जा रहा है, न्यूज़ एटीन के जो आर्टिकल देखोगे आप या फिर आप देखोगे इंडिया टाइम्स की, ठीक है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि भाई आपका जो रिज़ल्ट है वो लगभग 10 या 11 दिसंबर के आसपास देखने को मिलेगा। तो रिज़ल्ट आपका इतना टाइम तो देखो ले ही लेगा। कट ऑफ की अगर हम बात करें तो अगर किसी के यूआर में अगर किसी के लगभग आप इतना मानो कि 122 से 125 के बीच में है तो वो आराम से ये मतलब हो जाएगा, ठीक है। और फिर इसके बाद हम बात कर लेते हैं ओबीसी की। ओबीसी की लगभग आप मानो कि 118 से 122 तक, ईडब्ल्यूएस की इससे थोड़ी कम रहेगी, लगभग आप मानो कि 116 से 119 तक आप इतना मान सकते हो। एससी वालों की फिर आप ये मानो कि लगभग 112 से 115 तक, और एसटी की आप इतना मान सकते हो कि भी 105 से 107 तक ये कट ऑफ है वो लगभग रहेगी। बाकी आपका रिजल्ट है बहुत जल्द आ जाएगा, जैसे ही अपडेट आएगी तुरंत आपको इतला कर दिया जाएगा।
क्या English बोलने से लगता है आपको डर? तो डरना बंद कीजिए और डाउटनट के English Speaking Course के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां इंग्लिश के टॉप एक्सपर्ट आपको हिंदी भाषा की मदद से English बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप English बोलने में हिचकिचाते हैं या आप अपने इंटरव्यू के लिए English सीखना चाहते हैं, अपने आप को English में हीरो बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए है। आज ही Doubtnut App पर आकर कोर्स खरीदिए और अपने खुलकर English बोलने के सपने को पूरा कीजिए।